नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया और चाइना के बीच में काफ़ी समय से एक लंबा तनाव चल रहा है। बॉर्डर पे दोनों तरफ़ की सेनाएँ आमने सामने हैं और कभी भी दोस्तों युद्ध जैसी स्थिति हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों इस टेंशन को कम करने के लिए दोनों देशों के विदेश मंत्री रशिया के अंदर मिले हैं। उनके बीच में एक मीटिंग हुई है और फाइव पॉइंट प्लान बनाया गया है ताकि इस बॉर्डर स्टैंड ऑफ़ को सोल्व किया जा सके। तो क्या है ये बातें, आज हम इसी को डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों करंट सिचुएशन किसी भी देश के पक्ष में नहीं है, न ही इंडिया के न चाइना पे। इस बात पे दोनों देश सहमत हो गए हैं और एक फाइव पॉइंट रोड मैप बनाया गया है जिसके ऊपर दोनों ने ट्रूप्स को डिसएंगेज करने के लिए और साथ ही किसी भी तरह के एक्शन को लेने के लिए अवॉइड करने की सलाह दी है। और इससे दोस्तों दोनों देशों के बीच में टेंशन बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, वो कम हो सकती है और साथ ही चार महीने से लंबा जो फेस ऑफ़ है ईस्टर्न लद्दाख के अंदर वो कम हो सकता है। क्योंकि दोस्तों भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और चाइना के विदेश मंत्री वांग यी दोनों ही इस तरह के एग्रीमेंट के ऊपर एग्री हो चुके हैं। तो गवर्नमेंट के सूत्रों ने बताया है कि इंडियन साइड ने बहुत ही ज़ोर से ये बात रखी है चाइना के सामने कि क्यों वह अपनी ट्रूप्स की संख्या बढ़ाता जा रहा है और क्यों वह मिलिट्री इक्विपमेंट एलएसी के नज़दीक बढ़ाता जा रहा है और इसके ऊपर हमारा कंसर्न है, ये बात चाइना को कही गई है। और साथ ही सूत्रों ने यह भी बताया है कि चाइना ने कोई भी क्रेडिबल एक्सप्लेनेशन इसके ऊपर नहीं दिया कि वह ट्रूप्स और बिल्डअप क्यों बढ़ा रहा है बॉर्डर के ऊपर। और दोस्तों, दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की ये मुलाकात शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इवेंट के दौरान एक साइडलाइन के दौरान हुई और साथ ही दोस्तों ये बातचीत कम से कम ढाई घंटे तक चली और इससे पहले भी दोस्तों राजनाथ सिंह जी चाइना के defence minister general Wei Fenghe से भी मिल चुके हैं मॉस्को के अंदर ही शुक्रवार को और ये भी एससीओ मीट के साइडलाइंस के अंदर हुई। और सरकारी सूत्रों ने बताया है ये पाँच पॉइंट एग्रीमेंट दोनों देशों को गाइड करेगा कि किस तरह से करंट बॉर्डर सिचुएशन से पीछे हटा जा सके। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया की आर्मी और इसके अलावा चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के बीच में ये लंबा स्टैंड ऑफ़ चार महीनों से चल रहा है ईस्टर्न लद्दाख के अंदर। और अभी दोस्तों सोमवार को दोनों देशों के बीच में गोलाबारी भी हुई, ये एक वार्निंग शॉट था, लेकिन दोस्तों 45 सालों के बाद पहली बार ऐसा सीन हुआ है कि फायरिंग की गई हो हवा के अंदर। और दोनों देशों ने अभी बातचीत के दौरान इस बात पे सहमति जताई है कि दोनों देशों के सोल्जर को एक डिस्टेंस मेंटेन करना होगा और साथ ही जो पहले एग्रीमेंट हो चुके और जितने भी प्रोटोकॉल है उन सभी को फॉलो करना होगा। और मिनिस्ट्री ऑफ़ एक्सटर्नल अफेयर ने एक जॉइंट प्रेस स्टेटमेंट के ज़रिए जो पाँच बातों पर सहमति बनी है उसका एक प्रेस नोट भी दिया है। और इसके अंदर ये कहा गया है कि ये जो सिचुएशन हुई है दोनों देशों में से किसी के लिए भी फेवरेबल नहीं है, इसलिए दोनों देशों की ट्रूप्स को आपस में बातचीत करते रहनी होगी और साथ ही जल्दबाजी से डिसएंगेज करना होगा अगर ऐसी कोई सिचुएशन होती है, और पूरी तरह से डिस्टेंस मेंटेन करके रखना होगा। और ये जो पॉइंट बनाए गए हैं ये डायरेक्टली रेफरेंस लेते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की जो दो इनफॉर्मल समिट हुई थी 2018 और 19 को, उसी के आधार से। तो दोस्तों कुल मिला के कहने की बात है कि दोनों देशों की तरफ से अच्छी अच्छी बातें कही गई, जो कि हमेशा ही मीटिंग्स के दौरान कही जाती हैं और पहले भी की गई हैं। और बहुत बार हमने ऐसा देखा कि जब दोनों देशों की मुलाकात हो रही होती है तो तभी चाइना की आर्मी बॉर्डर के ऊपर कुछ ना कुछ एक्शन कर देती है या फिर उकसाने का प्रयास करती है। तो इन बातों से क्या नतीजा निकलेगा ये तो दोस्तों अभी कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि चाइना ने ही ये टेंशन बढ़ाई थी और अभी बड़ी बात यह है, आपको लग रहा होगा कि बातचीत से कुछ नहीं होगा, तो दोस्तों इंडिया को अभी एज मिला है इसके अंदर। इंडिया ने जितनी भी हाइट्स है उनको कैप्चर कर लिया है। इंडिया समझाता रहा चाइना को कि आप यहाँ से पीछे हटे और हमें पेट्रोलिंग के दौरान इसके अंदर प्रॉब्लम ना क्रिएट करें, लेकिन उसके बाद चाइना जब नहीं माना और उसने कोशिश की हमारी टेरिटरी के अंदर एंट्री करने की, तो उसे पीछे हटा दिया गया और इस बार उसे पूरे जोर शोर से पीछे हटाया गया, उसे समझ में आ गया। और साथ ही जब हाइट्स कैप्चर कर ली है तो अब उनकी कोई भी हरकत कामयाब नहीं होगी। तो ऐसे में उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की थी कि ये बातचीत की जाए, तो इससे हम दोस्तों एक बार फिर से उनको देख लेंगे कि उनकी कथनी और करनी में क्या फ़र्क है। हम सही पोजीशन पे बैठे हैं, तो ऐसे में देखना होगा कि चाइना अब अगला स्टेप क्या लेता है। हम हर तरह के स्टेप के लिए तैयार हैं। धन्यवाद, जय हिंद।